पाठ सात।
रक्त और हमारा शरीर।
हमारे शरीर के अवयवों में रक्त एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। रक्त के अलग-अलग घटक अपना कार्य किस किस प्रकार करते हैं, इस पाठ में यही समझाया गया है और रक्त को शरीर के लिए अत्यावश्यक बताया गया है।
शैली राजन की छोटी बहन है। वह पांचवी कक्षा में पढ़ती है। वह मेधावी छात्रा है। एक दिन वह अपनी सहेलियों के साथ खेल रही थी और अचानक गिरकर रोने लगी। उसकी रोने की आवाज़ सुनकर उसका भाई राजन दौड़ कर आया और उसको अस्पताल ले गया। चोट तो कम लगी थी, परंतु उसकी उंगलियों से खून टपक रहा था। डॉक्टर ने मरहम पट्टी करके शैली को घर भेज दिया। शैली की उत्सुकता खून देखकर बढ़ गई और अपने भाई राजन से खून के बारे में पूछने लगी, क्योंकि राजन चिकित्सा शास्त्र का अध्ययन कर रहा था। राजन ने सोच विचार कर खून के बारे में बताया। शैली देखने में रक्त लाल रंग का होता है, परंतु यह भानुमति के पिटारे से कम नहीं है। इसके दो भाग होते हैं। एक भाग वह जो तरल है, जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं। दूसरा वह जिसमें छोटे बड़े कई तरह के कण होते हैं। कुछ लाल, कुछ सफ़ेद और कुछ ऐसे जिनका कोई रंग नहीं, जिन्हें बिंबाणु, प्लेटलेट्स कहते हैं। ये कण प्लाज्मा में तैरते रहते हैं। इन्हें सूक्ष्मदर्शी यंत्र द्वारा ही देख सकते हैं। शैली ने पूछा, पर भैया खून लाल रंग का क्यों होता है? राजन ने बताया, रक्त लाल इसलिए नज़र आता है क्योंकि उसमें लाल कण बहुत अधिक मात्रा में होते हैं। इनका रंग एक पदार्थ के कारण लाल होता है, जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। लाल कण बनावट में बालूशाही की तरह ही होते हैं, गोल और दोनों तरफ़ अवतल, यानी बीच में दबे हुए। रक्त की एक बूंद में इनकी संख्या लाखों में होती है। यदि हम एक मिलीलीटर रक्त लें तो उसमें हमें 40 से 55 लाख कण मिलेंगे।
इनके कारण ही हमें रक्त लाल रंग का नज़र आता है। ये कण शरीर के लिए दिन रात काम करते हैं। सांस लेने पर साफ़ हवा से जो ऑक्सीजन तुम प्राप्त करते हो, उसे शरीर के हर हिस्से में पहुँचाने का काम इन कणों का ही है। इनका जीवन काल लगभग चार महीने का होता है। चार महीने के होते होते ये नष्ट हो जाते हैं। लेकिन एक साथ नहीं धीरे धीरे कुछ आज, कुछ कल, कुछ उससे अगले दिन।